हेलो गाइस स्वागत आपका शिवा लेर्णिंग में जड़ा जाना करें के लिए आप हमारी वेबसाइट www.shivalearning.in.com पर भी लॉग इन कर सकते हैं तो गाइस ऐसा करने से हमारे देश में जो अभी टोटल सीट से मैनेजमेंट की बार हजार चार सो गया रहा है और वह बढ़के तेरह हजार दो सो ला जाएंगी तो आपको पता दूगा इस दोनों ही आई एम से एक परपोसल रखा है और अगर वह साइंटर से पास हो जाता है तो हमारे देश में आट सो पास सीट टोटल मैनेजमेंट की बढ़ जाएंगी मैं आपको बता दूगा इसकी कौन से आई एम में किती सीट है टोटल बढ़ जाएंगी और कौन पहले नंबर पर अभी हमारे जो देश में पहले नंबर पह रहा है वो आई एम इंडौर है और आपको आर्टीकल आगे बढ़के बतातों गई इसमें लिखा किया है IAM B and IAM A यानि कि IAM Bangalore IAM Ahmedabad have already sent their proposal to Human Resources Development Ministry IAM B has sought to add 425 seats and IAM A यानि कि IAM Ahmedabad 380 seats से वो बढ़ने वाले हैं वो सेंटर हैं सोट loan from higher education financing agency that is HEFA to create infrastructure for the additional student strength if the proposal intake is approved IAM B will have 1646 students against the present 1221 और ऐसा करने से वो देश का second high biggest institute बन जाएगा in terms of student क्योंकि अभी जो पहले नंबर पर वो 907 students की capacity वाला IAM इंद और है और IAM लखनो है जो 1332 seat के साथ second number पर है तो आइस अब मैं आपके इमेज दिखाता हूं उसमें दिखाएगा कि कहाँ पर कित्ते students हो जाएंगे और total seats कित्ती हो जाएंगी तो आइस देखते हैं कि अहमदाबाद में अभी total 143 seats है और एडिशन के बाद ही 1523 हो जाएंगी बैंगलोर में 1221 है जो बढ़के 1646 हो जाएंगी रेस्ट ऑफ इंडिया में 10,47 seat हैं जिन में इन दोनों के लावा भी किसी में एडिशन नहीं तो टोटल हमारे देश में 13216 seats हो जाएंगी एडिशन के बाद तो आइस इस वीडियो में सिर्फ इतना ही काफी अच्छी गूड न्यूज है आयमन के स्टुडेंटस के लिए मैनेजमेट के स्टुडेंडस के लिए वीडियो अच्छी लगए हो तो लाइक करें और सब्सक्राइब कर हों गौं नाहीं की जडिया क्यों है Superintendent ृट नून के बादो नियूऑ hail the confidence future by presenting 對 झाल झाल झाल